ठंडियों का सीज़न चल रहा है, इसमें एकदम गर्मा गर्म और फूले फूले मटर के पराठे मिल जाए तो बात ही क्या है। तो आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे मटर के पराठे बन के आए ना। आज मैं आपसे इसके आसान से एक रेसिपी शेयर करने वाली जो बहुत ही जल्दी और कम मसालों से बन के रेडी हो जाती। तो चलिए फटाफट से इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हमने ना यहाँ पे पाँच से छः लोगों के लिए मटर पराठे बनाने के लिए एक किलो मटर लिया है, जिसे ऐसे छिलके एक बाउल में निकाल लिया है। तो अब ना इस मटर को हम एक मिक्सर के पॉट में से अच्छे से पीस लेंगे। तो हमने दरदरा होने तक थोड़ा सा दो तीन बार घुमाते हुए पीस लिया। फिर ना हमने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है और दो टेबलस्पून फलीदाना का चूरा, कुछ फ्रेश हरा धनिया की पत्ती ली है जिसे अच्छे धो के वॉश करके चॉप कर लिया है। लिया है हमने यहाँ पे दो हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे कीस लिया है, कुछ कड़ी पत्ते जिसे भी ऐसे बारीक चॉप कर लिए। और मसालों में हमने यहाँ पे लिया है एक टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, नमक आपके टेस्ट के हिसाब से, शक्कर वो भी आपके स्वाद अनुसार आप ले सकते हो, और थोड़ा सा नींबू का रस ले लिया हमने, आधा नींबू का रस है ये, और थोड़ा एक चुटकी हींग लिए है। अब हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ली है और उसमें वन टेबलस्पून तेल लिया है। तो तेल को गर्म होने देंगे। जैसे तेल गर्म हो जाए हम इसमें हरी मिर्ची, हींग, कड़ी पत्ता और अदरक डाल के इसका तड़का ले लेंगे। जब तड़का अच्छे से आ जाए अब हम इसमें ऐड करेंगे ये मटर, जो मटर हमने पीस के रखे थे ना उसे इसमें ऐड कर लेंगे। और इसे ना थोड़ा सा हमें फ्राई करना है इस तेल में, ताकि इसका कलर और टेक्सचर भी अच्छे से चेंज हो जाए और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा निकल के आए। तो चलिए इसे ना पाँच सात मिनट के लिए थोड़ा फ्राई होने देते। हम बीच बीच में इसे ना चलाते रहेंगे ताकि ना ये नीचे से लगे ना, ठीक है। जब इसका कलर अच्छे से चेंज होने लग जाए और ना ये सारा पिसा हुआ मटर इसमें मिक्स हो जाए तब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो पहले हमने ना साइड से बेसन डाल दिया, जो हमने एक कटोरी बेसन लिया था उसे इसमें ऐड कर लिया और इसे ना दो मिनट के लिए भूनेंगे हम। तो देखिए हमने कैसे एक साइड से सराटा की हेल्प से बेसन को अच्छे से भून लिया है। जैसे बेसन थोड़ा सा भुन जाए दो मिनट के लिए तब ना हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो हमने ना इसे बेसन को पहले तो इस मिक्सचर में ना अच्छे से मिला लिया, फिर इसमें ना हमने ऐड किया ये जीरा पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्ची पाउडर और फिर यहाँ पे ऐड किया है हमने अपने टेस्ट के हिसाब से नमक और इन सभी को ना अच्छे से मिला दिया है इस मिक्सचर में। तो देखिए कैसे सराटा के हेल्प से हमने सारे सामग्री को अच्छे से मिला लिया और जो शक्कर थी वो भी इसमें ऐड कर लिया। तो दो मिनट इसे अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ये दो टेबलस्पून फली दाना का चूरा, नींबू का रस और हरा धनिया। इसे अच्छे से सबको गार्निश कर लेंगे और ना ये हमारा भरावन बनके एकदम रेडी है।
तो ऐसे ना आपको पराठा का भरावन बनाना है, जिससे ना मटर के पराठे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो चलिए अब देखते हैं इस भरावन से पराठा कैसे बनाते हैं। तो हमने ना जैसे रोटी का आटा लगाते ना, वैसे आटा लगा के रखा था। तो दस मिनट इसे भीजने दिया। दस मिनट बाद हमने इसकी एक गोली बना दी ऐसे, जैसे रोटी के लिए हम गोली बनाते वैसे गोल गोल करते। थोड़ा सा इस पर सूखा आटा लगा दिया और चकला और बेलन लेके इसे पहले छोटा सा गोल बना दिया। तो ऐसे देखिए, इस प्रकार से हमें गोल गोल घुमाते हुए गोली को ऐसा गोल बना लेना है। तो जैसे थोड़ा छोटा सा ये गोल बन के रेडी हो जाए, हम इसमें ऐड करेंगे जो मसाला जो हमने बना के रखा है। तो देखिए इतना ही हमें गोल होने तक इसे बेल लेना है। अब इसमें ना एक गोली बना के ये मसाला यानी वन टीस्पून हमने ये मसाला इसमें ऐड कर लिया है। ठीक है, फिर ना हम इसकी एक पोटली बनाएंगे। तो हम जैसे कचौरी भरते टाइम ऐसे राउंड राउंड करके ऐसे थोड़ा थोड़ा मोड़ मोड़ के पोटली बनाते हैं ना, वैसे इसकी पोटली बना लेना है। इस प्रकार से अच्छे से बनाने की जो ऊपर का आटा है ना, एक्स्ट्रा आटा उसे हम ना तोड़ लेंगे। तो देखिए किस प्रकार से हमारी एक पोटली बन गई है और ऊपर से जितना भी एक्स्ट्रा आटा बचा था ना, उसे हमने तोड़ के निकाल लिया। तो फिर अब ऐसे ना हाथों से प्रेस करके गोल दबा लेंगे और हल्के हाथों से हमें इसे बेलना है ताकि ना जो भी मसाला है ना वो बाहर ना निकले। तो थोड़ा सा सूखा आटा लगा दिया और बेलन से हल्के हाथों से इसे गोल गोल करते हुए बेल लिया है। और ध्यान रहे कि हमें इसे ना हल्के हाथों से बेलना है। अगर ना इसे आप दबाते हुए बेल दोगे ना तो इसका मसाला सच में पूरा बाहर निकल के आ जाएगा। तो ध्यान रखना इस बात का। तो चलिए देखिए पराठा बेल के रेडी हो गया। तवा भी अच्छा गर्म हो गया तो हमने ना तवा पे इसे एक साइड सेकने के लिए छोड़ दिया। हमें ना इसे मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है और जैसे इसमें स्पॉट्स दिखे ना तब हम इसे ऐसे पलटाना है। तो ऐसे ना थोड़े थोड़े ब्राउन आपको स्पॉट्स दिखेंगे तब जाके इसे पलटाना और फिर तेल लगाना। ध्यान रखिए पहले वन साइड से सेकना है, उसके बाद ही तेल लगाना है पलटाने के बाद। अगर आप पहले ही तेल लगा दोगे ना पराठे अच्छे नहीं बनते और थोड़े कड़क बनते। तो फिर जब एक साइड से तेल लगा दिए फिर हमें इसे और वापस टर्न करना है और दूसरे साइड से भी तेल लगाना है। जब हम दूसरे साइड से तेल लगाना स्टार्ट करेंगे तब ना ये पराठा ऐसा गोल गोल फुल के अपने आप ऊपर आ जाएगा, आप देख ही सकते हो। तो इसे अच्छे से तेल लगा दीजिए। और ना यहाँ पे ज़्यादा तेल भी यूज़ नहीं होता है, बस वन टीस्पून के आसपास तेल बहुत है पराठे के लिए। आप चाहे ना यहाँ पे घी भी यूज़ कर सकते, बट मुझे तो तेल से बने हुए पराठा पसंद आता है तो मैंने तेल ही लगाया। तो देख ही सकते हैं आप कितना अच्छा पराठा बन के रेडी हो गया। हमने इसे प्लेट में निकाल दिया और हमें इसी प्रकार से बाकी सारा पराठे भी सेक के लेना है। तो ये मटर के पराठे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और ना आप इसे ना दही या फिर कोई भी चटनियों के साथ इसे सर्व कर सकते हो। मैंने ना यहाँ पे ठेसा के साथ इसे सर्व किया, जो है ना लहसुन और हरी मिर्ची से महाराष्ट्रियन ठेसा बनता ना उसके साथ, उसके साथ ना ये पराठा बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर आप चाहते हो कि महाराष्ट्रियन लहसुन और मिर्ची का ठेसा कैसे बनता है ये सीखना है बहुत आसान तरीके से, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपसे ना इसकी भी रेसिपी शेयर करूँगी, ठीक है।
तो देखिए कितने अच्छे मटर के पराठे बन के निकल के आए। इसे देखते हो रही है ना इसे खाने की इच्छा, और ना ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आप मेरी इस रेसिपी को फॉलो करते हुए ये पराठा बनाओगे ना तो बहुत ज़्यादा अच्छे और नरम बनते हैं। और ठंडियों के दिनों में ये गर्मा गर्म मटर के पराठे मिल जाए तो बात ही क्या है, लाजवाब। और ना बनाना भी बहुत आसान है। ठंडियों में तो मटर बहुत इजीली मिल जाते हैं। और हाँ, अगर आपके पास मटर ना हो ताज़े तो आप ना इसकी जगह फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं, तभी भी ये पराठे उतने ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो चलिए आप फटाफट से इस रेसिपी को जल्दी से ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है। और हाँ, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भर भर के इसे शेयर करें। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए जल्दी ही मिलते हैं हम एक नए रेसिपी के साथ। तब तक खाओ पियो और खुश रहो। Thank you.